प्रभुश्री राम की नगरी में राम लला का महाभोग बजरंग बली के सही योग से पूरा हुआ ऐसा हम इसले कह रहे हैं क्योंकि ये अतिहासिक कार है हनुमान गड़ी के श्री हनुमत संस्कृत सनात को तर महाविद्याले निर्वानी अखाडा के प्रांगर में किया गया खान पान के छेतर में कई रिकॉर्ड अपने नाम करा चुके देश की प्रख्यात शेफ विश्नु मनोहर ने 7000 किलो श्री राम भोग हलवा तयार किया जिसे पहले भव्य राम मंदिर में विराजमान राम लला को अर्पित किया गया उसके बाद श्री राम की दर्शन को आई श्रधालों में इसका वित्रन किया गया राम लला के भव्य मंदिर में विराजित होने के बाद हर राम भक्त अपने आराध्य भगवान की सेवा में खुद को नियोच्छावर कर देने के लिए राम नगरी पहुँच रहे हैं हनमान कडाही चढ़ाने के लिए आये हैं जो हल्वे के भोग लगाने के लिए हैं पोज सीवा जी की जयंती भी है आदरनी गोलवर कर जी की जयंती है इस उपलक्ष में इतना इवेंट इतना बड़ा प्रोग्राम इस तरह से अपने आप में हमारे जीवन काल में पर्थम हैं क और जितने विष्णु महाराज मनोहर जी ने बनाया हुआ है और जिस तरह से आपका योगदान है जिस तरह से भी शुरुकार बन रहा है यह अपने आपमें अदूतिय है साथ हजार की लोग का अनंदा आ रहा है यह काम करते हुए और इसे काम करते करते हैं मराम रक्षा पठन कर रहे है साथ ही में हमारे लाइफ का इंवरेवल इन है यह दिन हम कभी भी भूल नहीं सकेंगे हमें भगवान राम का काम करते हुए बहुत अच्छा लग रहा है बहुत आनंदा रहा है हम सो टक्का सवभाग्य शाली महसुस कर रहे हैं हम 45 लोग नाकपूर में से आए है ऐसे ही छद्रपती शिवाजी महराज और गोलवलकर गुरुजी की जयनतिकों पलक्ष में विश्व के प्रसिद शेफ विश्णु मनोहर ने यहां 7000 किलो सोजी का हल्वा बनाया शेफ विश्णु मनोहर के साथ कई प्रदेशों से आए इन राम भक्तों ने भी जय श्री राम के जोरदार जयकारे के साथ अपनी सहभागिता निभाई विश्व प्रसिद शेफ विश्णु मनोहर के साथ यहां कही मैलाओं ने राम रक्षा स्रोत के उच्चारन के साथ कड़ाई में सूजी डाली तो वही माता अनपुर्णा का भी आवाहन किया